जैसलमेर के देवीकोट गांव के पास हुए दर्दनाक हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि पांच लोग इस हादसे में गंभीर रूप से घायल हो गए। मिली जानकारी के मुताबिक कल सुबह बाड़मेर रोड पर ट्रैक्टर, ट्रॉली और कार की जबरदस्त टक्कर हो गई। ये हादसा इतना भीषण था कि कार पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त इस दौरान हो गई। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, साथ ही में पांच सैलानी जो हैं वो गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे के बाद घायलों को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया, जहां से उन्हें गंभीर हालत में जैसलमेर के लिए रेफर किया गया। तो वहीं झुंझुनू शहर कोतवाल के पद पर सीआई मदनलाल कटवासरा के कार्यभार संभालने के बाद अपराधियों में अब खौफ देखने को मिल रहा है। अवैध व्यापार और अन्य आपराधिक गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए लगातार शहर कोतवाल कार्रवाई पर कार्रवाई कर रहे हैं। इसी क्रम में एसपी जेसी शर्मा के निर्देश पर मलसीसर रोड पर शहर कोतवाल मदनलाल कटवासरा ने चार अलग अलग टीम्स को भेजकर जुआरियों की धरपकड़ की। चार जगहों से नौ जुआरियों को जुआ खेलते हुए इस दौरान गिरफ्तार किया गया। इनके पास से उन्नीस हजार दो सौ रुपए भी जब्त किए गए। कोतवाल ने बताया कि शहर में जुआ सट्टा का कारोबार अब चलने नहीं दिया जाएगा। इसके लिए व्यापक स्तर पर कार्य योजना तैयार की गई है।
साहब जगदीश जी जिला झुंझुनू के नेतृत्व के अंदर उनके निर्देशन में मादक पदार्थों और जुए के खिलाफ कार्रवाई करते हुए आज कोतवाली थाना पुलिस के द्वारा चार अलग अलग स्थानों से कुल नौ जुआरियों को ताश पत्तियों पर जुआ खेलते हुए गिरफ्तार किया और उनके कब्जे से जुआ राशि करीब उन्नीस हजार रुपये बरामद की गई है। कुल नौ व्यक्तियों को गिरफ्तार कर जुए की राशि उन्नीस हजार बरामद की गई है।
अगली खबर है नागौर के डीडवाना से, जहां पर डीडवाना के पीड़वा में पिकअप पलटने से हादसा एक हो गया। पिकअप सवार सात मजदूर इस हादसे के दौरान गंभीर रूप से घायल हो गए। इस घटना के बाद घायलों को छोड़कर पिकअप चालक जो था वो मौके से फरार हो गया। 108 एम्बुलेंस की सहायता से घायलों को अस्पताल में भर्ती इस हादसे के बाद कराया गया। अब खबर है सिरोही के रेवदर से, जहां पर नागानी ग्राम पंचायत की सरकारी स्कूल में असामाजिक तत्वों ने स्कूल में ब्लास्ट कर दिया और स्कूल की दीवार और छत को क्षतिग्रस्त कर दिया। दरअसल विभाग की लापरवाही के कारण ये स्कूल कई सालों से बंद पड़ा है। ग्रामीणों ने बताया कि पत्थरों की माइंस के चलते तेज ब्लास्ट होने की आवाज यहां सुनाई दी, लेकिन जब आसपास के लोगों ने घरों से बाहर निकलकर देखा तो सरकारी स्कूल पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो चुका था।
झुंझुनू शहर में नशे का कारोबार करने वाले एक आरोपी को पुलिस ने धर दबोचा है। शहर कोतवाल मदनलाल कड़वासरा ने बताया कि झुंझुनू शहर के रिको के पास आदर्श कॉलोनी निवासी अनिल सासी के खिलाफ शिकायतें मिल रही थी, जिस पर मुखबिर तंत्र को मजबूत कर जानकारी जुटाकर अनिल सासी के घर पर दबिश दी गई, जहां पर उसे सवा किलो अवैध गांजे के साथ गिरफ्तार किया गया। प्रारंभिक पूछताछ में आरोपी ने बताया कि वो दिल्ली से अवैध गांजा लाकर घर में ही इनकी पुड़िया बनाता था और फिर शहर में नशे की खेप को खपाता था। पुलिस इस नशे के कारोबार की चेन को जोड़ने में अब लगी हुई है, जिससे और भी जो आरोपी हैं इस नशे के कारोबार में लिप्त, उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सके।
की सामग्री बेचने वाले हैं या मादक पदार्थों की तस्करी के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत कोतवाली पुलिस के द्वारा कार्रवाई करते हुए एक व्यक्ति अनिल सांसी जो गांजा बेचने का काम कर रहा था, उसके कब्जे से कुल सवा किलो गांजा बरामद किया है। इसके अलावा उसके पास उसको तोलने और बेचने और पैकिंग करने की सामग्री भी बरामद की गई है।
सुमेरपुर के चामुंडा माता मंदिर को चोरों ने निशाना बनाया। चोरों ने इस दौरान मंदिर के दान पात्र को तोड़ डाला, साथ ही में मूर्ति के साथ भी छेड़छाड़ की, तो वहीं मंदिर के अन्य कमरों में भी ताले तोड़ दिए। जब पुजारी सुबह मंदिर पहुंचा तो उन्हें ताले टूटे मिले, जिसके बाद इस मामले की सूचना उन्होंने पुलिस को की। तो वहीं पुलिस ने मौका मुआयना करते हुए मामले की प्रारंभिक जांच भी शुरू कर दी है। तो चोरी की इस वारदात के बाद में ट्रस्ट के सदस्यों की आम बैठक वहां पर हुई। इस बैठक में सीसीटीवी कैमरे लगाने का प्रस्ताव पारित किया गया।
चोरी का प्रयास किया गया, जिसमें भंडारा पूरा उखाड़ दिया गया और मंदिर के अंदर मूर्ति की सब व्यवस्था, अर्थव्यवस्था खराब की गई और साइड में जितने भी रूम थे उसके लॉक तोड़े गए। और सुबह जब पुजारी आया, जब उसको व्यवस्था देखा इधर तो सब बिखरा हुआ पड़ा था। भंडारा उखाड़ के तालाब के बाहर ले जाके तालाब के पाल पे रखा गया।
अजमेर के अलवर गेट पुलिस ने अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक युवक को अवैध देसी शराब के साथ गिरफ्तार कर उसके कब्जे से एक स्कूटी भी बरामद की है। एसआई सुरेंद्र सिंह ने इस दौरान बताया कि मुखबिर से सूचना मिली कि आकाश नाम का युवक स्कूटी पर अवैध देसी शराब ले जा रहा है। आकाश को पुलिस ने मॉन्टल ब्रिज के पास रोका तो उसकी तलाशी की, की जिसके बाद में उसके पास से एक सौ निन्यानवे पव्वे देसी शराब के बरामद हुए, जिन्हें जब्त कर लिया गया।